हेलो गाईज, आज ही इस वीडियो में हम बात करेंगे Realme 5 के वारे में, जी हाँ दोस्तो Realme 5 के अंदर एक ऐसा फीचर्स मिलता है, जिसके बारे में काफी लोग नहीं जानते हैं, और दोस्तो अगर उस फीचर्स के नाम की बात की जाए तो वो है Secure Lock, दोस्तो यह Secure Lock जो मिलत करता है, और दोस्तो आप इसको किस तरह से etnabel कर सकते हैं और किस तरह से इसको disable कर सकते हैं, तो चलिए दोस्तो आज का शुरू करते हैं. तो जैसा ही कैस्ट आप यहां दियान से देखें, मेरे पास यह Realme 5 Pro है, और जैसा कि ऐहां धियान से वर्जन 6.0.1 पर रन करता है बेसिकली दोस्तों ये जो फीचर्स जिसके बारे में हम बात करने वाले हैं जो कि Secure Lock है ये आपको ColorOS वर्जन 6.0.1 के अंदर ही देखने को मिलता है तो आपको Simply करना क्या होगा जो Power Button है आपको इसे प्रेस करके रखना है और जसी दोस्तों आप इसको प्रेस करके रखते हैं तो प्रेस करने के बाद यहां आपको यहां restart का और power off का option देखने को मिल जाएगा और साथी साथ दोस्तों यहां आपको इस स्क्रीन पर एक और option देखने को मिल जाएगा Secure Lock का अब दोस्तों यह Secure Lock है कि चलिए इसके बारे में बात कर लेते हैं मेरा fingerprint भी registered है और face lock भी registered है बट ना तो यहां मेरा fingerprint वर्क कर रहा है और ना ही मेरा face lock यहां पर अभी work कर रहा है खर दोस्तों आप बात कर लेते हैं कि आप इसको अगर disable करना चाहते हैं Secure Lock को तो आप इसको किस तरह से disable कर सकते हैं इसके लिए simply आपको करना क्या होगा आपको अपने phone को एक बार password से open करना होगा यानि कि unlock करना होगा और unlock करने के बाद यहां जैसे ही आप इसको unlock कर देते हैं तो unlock करने के बाद आपके phone का जो secure lock का जो option है वो आपको फिर से receive हो जाएगा यानि कि फिर से देखने लगेगा करना चाहते हैं तो जैसे मैंने आपको बताया सेम आपको वही process follow करना होगा यानि कि आपको अपने phone को एक बार password डाल के ही जो है unlock करना होगा तभी आपके phone जो है वो secure lock से हटेगा और आपके phone जो है उसका जो fingerprint और face lock है वो work करेगा अब दोस्तों यहां से मैंने secure lock को disable कर दि तो दोस्तों यहां मैंने आपको बताया है कि realme 5 के अंदर secure lock देखने को मिलता है जो कि अभी हमें realme के किसी other device में देखने को नहीं मिलता है इसका क्या काम है और यह किस तरह से हम इसको use कर सकते हैं अब दोस्तों यहां depend करता है कि आप इस features को कहां और किस तरह से use कर सकते है अब तो दोस्तो आप मुझे कमेंट करके बताइए कि अगर आपके रियल्मी फॉन्स के अंदर जब भी ये फीचर्स आपको मिलेगा तो आप इसको किस तरह से और कैसे कैसे यूज करोगे खर दोस्तो फॉलाल इस वीडियो में सिर्फ इतना ही था और मुझे उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो प्लीज आप इस वीडियो को लाइक कीजआ शेर कीज़े और साथी साथ चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं तो चलिए फिलाली इस वीडियो को फिनिश करते हैं मिलते हैं ऐसी एक और मज़िदार वीडियो के साथ